नमस्कार दोस्तों, आज हम देखते हैं कि IFMS जो उत्तराखंड का सॉफ्टवेयर है, ट्रेजरी का सॉफ्टवेयर, इसके अंतर्गत किस प्रकार से कर्मचारी की जो सर्विस बुक है उसे हम भर सकते हैं और उसे देख सकते हैं। तो सर्विस बुक को किस प्रकार से ऑनलाइन किया जाए, ऑनलाइन उसे देखा जाए, उसकी जानकारी हम यहाँ पर देखेंगे। उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह के आगे आने वाली वीडियो की जानकारी तुरंत प्राप्त करने के लिए नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो चलिए देखते हैं पूरा वीडियो। वीडियो को ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखिएगा। तो सबसे पहले हम लॉगिन कर लेते हैं ऑपरेटर आईडी से और ऑपरेटर में जाकर हम एचआर कर्मचारी की सर्विस बुक भरने और देखने के लिए एचआरएमएस के अंतर्गत सर्विस बुक का विकल्प चुनते हैं। तो एचआरएमएस आपको दिख रहा है, इसके अंतर्गत हम सर्विस बुक का विकल्प चुन लेते हैं। तो हमें इस तरह से एक पेज हमारे पास खुलकर आता है। जिस कर्मचारी की हमने सर्विस बुक देखनी है उसका एम्प्लॉय कोड हम यहाँ पर डालेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही उसकी पर्सनल डिटेल यहाँ पर हमारे सामने आ जाती है। सारी डिटेल प्रीफिल्ड भरी हुई जो हमने employee master से भरी हुई है। फैमिली डिटेल, उसके जो भी फैमिली मेम्बर हैं उनकी सारी डिटेल्स जो हम employee master से पहले ही भर चुके हैं। नॉमिनी डिटेल, सर्विस हिस्ट्री, इसको हम यहाँ पर भर लेते हैं कि सर्विस कब से कब तक, कहाँ, किस तरह से की गई, इसको सारा स्टेप बाय स्टेप एक एक करके हम भर सकते हैं। और यदि हमें ज़्यादा रो की आवश्यकता है तो हम ऐड रो पर क्लिक करके नए रो भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। सैलरी हिस्ट्री, इसी तरह से जब जब सैलरी इंक्रीमेंट जो भी लगा है उसको step by step year by year हम भर लेते हैं। और हमें नई रो की या एक्स्ट्रा रो की आवश्यकता है तो ऐड रो पर क्लिक करके हम रो जोड़ते रहते हैं और डाटा सेव करते रहते हैं। सर्टिफिकेट अटेस्टेशन यहाँ पर है, यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स हम अपलोड करते हैं जैसे medical examination certificate, character certificates, कुछ अन्य जो भी सर्टिफिकेट हैं उनको हम यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और ये ऑनलाइन अपलोड हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। लीव रिकॉर्ड, जो भी छुट्टियाँ यदि कुछ ली हैं तो उनका रिकॉर्ड भी यहाँ पर हम सेव कर सकते हैं कि लीव डेट कब से कब तक, कितने दिन की, किस तरह की छुट्टी यहाँ पर ली है, वो भी online service book में आपका रिकॉर्ड हो जाएगा। एडवांस हिस्ट्री, यदि कोई एडवांस लिया हुआ है एम्प्लॉय ने, जैसे जीपीएफ एडवांस या अन्य चीज़ें, तो उसकी भी पूरी डिटेल यहाँ पर हमें देखने को मिलती है और हम उसे भर सकते हैं।
तो इस तरह से ए सी आर ईयर ये भी हम भर सकते हैं, कब से कब तक ए सी आर लिया गया है, तो उसको भी भर के हम सेव कर लेते हैं। और फिर हमें सर्विस बुक जो इस तरह से देखने को मिलती है, इसको प्रिंट करके भी रख सकते हैं। तो इस तरह से ये पूरी डिटेल हमें देखने को मिलती है और कर्मचारी का पूरा रिकॉर्ड ऑनलाइन हमें देखने को मिलता है। ये online service book की तरह कार्य करती है और यही आगे को पेपरलेस वर्क जो हो रहा है उसके लिए ये तैयारी की जा रही है। तो यदि वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए और अपने कमेंट्स हमें ज़रूर लिखिए। धन्यवाद।